अर्थ प्रकाश देखे में तवार्म भाईये बेनों को डॉक्टर स्वासिक शर्मा और मेरे कैमरामेन रहूल का नमश्काल प्यारे भाईये बेनों हर्याना के अंदर कैबिनेट बन चुका है गठमंदन सरकार बन चुकी है भारती जैनता पार्टी की और गठ दिनों कुछ द देखना पड़ता है गठमंदन के अंदर बहुत सेक्रिफाइस भी करने पड़ते हैं अब हम बात करेंगे भारती जैनता पार्टी के सिहोगी गठमंदन की जन्ना एक जैनता पार्टी में दुशन चुटाना जी ने पहले मुख्यमंत्री का पत्समाल लिया अपने इस मंत्री मंदल में निर्दलियों को विस्तूस्ट करने के पूरी कोशिश की गई है और हम बात करते हैं जन्ना एक जैनता पार्टी की जन्ना एक जैनता पार्टी का सिर्फ एक ही MLA बना है मंत्री ओनूप धानक जी जो राजिय मंत्री बने है और बाकी इस पार्टी में क पुषण चुटाला के वाद सबसे कदवार नेता हैं तो यह जीते थे नार्नों से और नार्नों से भ्यारती जनता पार्टी के दिगज लीडर अगमन्यू को राकर इन्हों ने अभिषान समय प्रवेश आशिल किया यह समय नहीं कि अधर यह क्या हो गया पार्टी के अंदर जब सारी सीस बातें फाइनल होगी थे कंसेट खिले हो गए था की रामकमर गोतम जी को मंत्री मंदल में इस्थान दिया जाएगा लेकर एन वक्त पर उनका नाम इस मंत्री मंदल में नहीं था यह बहुत बड़ी बात है यह क्या हुआ यह पता नहीं है अब हमारे सूत्त इ यहां पर देखना पड़ेगा कुछ जगा पर जजपा और भारती जनता पार्टी के बीच में जहां पर हमें लगता कि इस तालमेन की कमी दिखाई दे रही है उसमें यह लग रहा कि जो दिविंदर बबली है वो टहाना से उन्होंने हराया श्रीश भाष बराला प्रदेश ध्यक्ष को और यहां पर सबसी बात है कि सबसी चुनोती भारती जनता पार्टी के लिए जजपा के लिए कि अगर इनको मंत्री बनाया जाता तो कैस जाजस्मेंट होगा तो किसी तरी चुनोती है देविंदर बबली जी का नाम भी नहीं आया और उसके वाद रामकरनकाला जो बहुत बड़े मारजन से शावाद से जीते हैं शावाद मारगंडा से जीते हैं उनको भी नाम था कि उनको और जाश्रमन किया जाएगा कि लेकि वो अपने MLA को बाकी MLA को किस तरह से अर्जस्ट करते हैं किस तरह से उनको संभाल के रखते हैं कई ऐसा नहों कि यह MLA अपने MLA को किस तरह से आने वाले दिनों के अंदर उनको मंत्री मंडल में स्थान दिला सकती है तो यह बहुत बड़ी बात हैं यहीं मेरी रिपोर्ट थी डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा और मेरे कैमरामन राहुल की हर्याना की ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट